हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को eigen value और इसके करस्पॉन्डिंग eigen vector निकालने के लिए बताने जा रहा हूं। तो कैसे निकालेंगे किसी भी मैट्रिक्स का eigen value और eigen vector. Let us start. मान लिया ये मैट्रिक्स ए है, तो A equal to 5 4 1 2। अब eigen value क्या होता है और eigen vector क्या होता है। पहले तो eigen value निकालना है हम लोग को। तो eigen value जब कैले हैमिल्टन थ्योरम से हम लोग किसी इक्वेशन का इनवर्स निकालते हैं तो उसमें ये फार्मूला हम लोग यूज करते हैं, ए माइनस लेमडा आई का डिटर्मिनेंट इक्वल टू 0। यहाँ जो लेमडा है यही लेमडा का मान, इसी लेमडा को कहते हैं eigen value. तो let's solve. अब यहाँ से eigen value निकालते हैं, तो ए माइनस लेमडा आई का डिटर्मिनेंट is equal to 0। इसको डायरेक्ट मैं लिख देता हूँ, तो क्या आ जाएगा 5 minus lambda 4 1 2 minus lambda is equal to 0। यहाँ से इसका डिटर्मिनेंट निकाल लीजिए, तो 5 minus lambda into 2 minus lambda minus 4 is equal to 0। अब इसको सॉल्व कीजिएगा तो आपको आ जाएगा lambda square minus 7 lambda plus 6 is equal to 0, ये आ जाएगा। अब यहाँ से आप लेमडा का वैल्यू निकाल लीजिएगा और लेमडा का वैल्यू आ जाएगा 6 और 1। अब ये हो गया आपका eigen value. अब इस वैल्यू से आप eigen vector निकाल सकते हैं इसके करस्पॉन्डेंस। तो पहले फर्स्ट केस 1 में हम लोग लेमडा इक्वल टू 6 के लिए eigen vector find करेंगे। फर्स्ट केस में लेमडा बराबर 6 के लिए हम लोग eigen vector find करेंगे। फार्मूला हो जाता है A minus lambda I into x is equal to 0। ये जो x है इसी को कहते हैं eigen vector. तो अब eigen vector का वैल्यू निकालना है तो और इसको matrix के रूप में लिख देंगे और क्या हो जाएगा इसका मान, इसका वैल्यू हम लोग यहाँ निकाल चुके हैं तो मैं डायरेक्ट पुट कर देता हूँ। तो 5 माइनस लेमडा 4 1 माइनस 1 और 2 माइनस लेमडा इंटू एक्स। अब x को, ये x तो यहाँ वेक्टर मैट्रिक्स के रूप में है, तो इसको मैट्रिक्स का जैसे यहाँ a है तो उस रूप में है, तो इसको कैसे लिखेंगे x और y इस तरह से लिख देंगे। तो यहाँ पे हो गया x और y is equal to 0।
अब हम लोग ने क्या किया है, लेमडा इक्वल टू 6 लिया है। लेमडा का मान 6 पुट कीजिए, तो यहाँ 6 पुट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा -1, ये 4 ही रह जाएगा और ये 1। अब यहाँ पे फिर 6 पुट कर दीजिए, तो 6 पुट कीजिएगा तो क्या हो जाएगा -4 into x y is equal to 0, ये हुआ। अब फिर इसको सॉल्व कर लीजिए। अब देखिए अगर कोई रो 0 हो रहा है तो उसको 0 में ला दीजिए ताकि आपको सॉल्व करने में आसानी होगा। तो देख रहे हैं कि अगर इसको इसमें जोड़ दिया जाए तो ये रो 0 0 में बदल जाएगा। तो आइए लगाते हैं ऑपरेशन, रो 2 में लगा रहे हैं तो क्या कर रहे हैं R2 plus R1 कर रहे हैं, तो क्या हो गया -1 4 0 0, इधर x y is equal to 0 हो गया। अब मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए तो x 1 -1 into x तो क्या हो गया -x, अब प्लस 4 इंटू वाई तो 4y is equal to 0, तो ये क्या हो जाएगा x equal to 4y हो जाएगा यहाँ से। तो अब इसको इस वैल्यू को किसी कांस्टेंट के बराबर मान लीजिए, तो x by 4 is equal to y by 1 is equal to k मान सकते हैं। तो यहाँ से आपको x का वैल्यू निकल जाएगा x equal to 4k and y equal to k निकल गया। अब इसको ये हो गया, अब ये आपका हो गया eigen value lambda equal to 6, तो x equal to x by y is equal to 4k और यहाँ पे के y का वैल्यू k के बराबर, ये हो गया आपका eigen vector. अब इसी तरह से केस 2 में लेमडा बराबर ले लेंगे 1 और इसी तरह से सॉल्व करेंगे। सॉल्व करने के बाद और x और y का वैल्यू फिर हमें कुछ प्राप्त हो जाएगा और फिर वो हो जाएगा लेमडा का जब मान 1 रखेंगे तब eigen vector क्या आएगा। तो दोनों केस 1 केस 2 सॉल्व करके हो गया आपका, निकल गया eigen value and its correspondence eigen vector of matrix जो दिया हुआ रहेगा उसका। Thank you friends, like और सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि और भी कोई भी वीडियो डालने पे आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए, और अपने फ्रेंड्स को ये वीडियो शेयर करें ताकि अधिक से अधिक स्टूडेंट्स इसका फ़ायदा उठा सकें।